Idle start stop button इसमें नया दिया गया है। बजाज ने अपनी सबसे हल्की Pulsar लॉन्च कर दी है, सबसे तेज तर्रार Pulsar लॉन्च कर दी है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ एन एक सौ पच्चीस की। एन अब एक सौ पच्चीस में भी आ गई आप सभी लोगों की वजह से। जो वीडियो में कमेंट करते रहते हो ना, पूरा कमेंट बॉक्स फुल करके रख दिया है, एन एक सौ पच्चीस चाहिए, एन एक सौ पच्चीस चाहिए। फाइनली कंपनी ने इसको सुन लिया है। ये बाइक कितनी हल्की है चलाने में, माइलेज कितना देती है, परफॉर्मेंस कैसी है, ये तो इसको चलाकर ही पता लगेगा। तो आज की इस वीडियो में इस बाइक की राइड करने वाले हैं, फर्स्ट इंप्रेशन मैं आपके साथ में शेयर करने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी ज़्यादा स्पेशल है, बिना स्किप किए पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं हर्ष स्वागत करता हूँ आप सभी का technical S S T YouTube channel पर।
सबसे पहले बात कर लें इस बाइक के कलर की। वेरिएंट्स के हिसाब से कलर लॉन्च किए गए हैं, इसमें टोटल सात कलर आते हैं। बात कर ली जाए अगर इस बाइक के डायमेंशंस की, तो इस बाइक का कर्व वेट है एक सौ पच्चीस केजी। जी हाँ, सबसे हल्की Pulsar है ये। इस बाइक का ग्राउंड क्लियरेंस है एक सौ अट्ठानवे एम एम का, सीट हाइट है सात सौ पचानवे एम एम की। इस बाइक में व्हील बेस मिलता है बारह सौ पचानवे एम एम का।
तो भाई बाइक अपनी रेडी है, ये देखो एक छोटा सा वॉक अराउंड। ये रही इस बाइक की प्रॉपर लेफ्ट प्रोफाइल, रियर से प्रोफाइल, राइट से प्रोफाइल इसकी कुछ ऐसी है एंड फ्रंट से प्रोफाइल इसकी कुछ इस तरीके की है। नॉर्मल चाबी दी गई है, फटाफट से चाबी को कर लेते इंसर्ट। ये देखो फुल्ली digital meter दिया गया है, सभी feature button, idle start stop button इसमें नया दिया गया है, मोबाइल चार्जिंग पॉइंट। चलो यार हल्की लगी उतारने में, वजन फील हुआ अच्छा खासा। एंड ओ आर वी एम set कर लेते हैं। ये लो, चलाने में तो यार रिस्पॉन्स अच्छा दिया इसने। हैंडलिंग की अगर बात की जाए तो यार इसकी हैंडलिंग काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी लाइट वेट है। अच्छा अच्छा, इसमें गियर शिफ्ट इंडिकेटर नहीं दिया गया है।
गजब, एकदम रॉ और दहाड़ती है भाई। फ्रंट में कंपनी ने टेलीस्कोपिक सस्पेंशन दिए हैं एंड रियर में कंपनी ने मोनोक्रॉस सस्पेंशन दिया है इस बाइक में। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो इसमें मिलता है C B S combi braking system. Front में दो सौ चालीस एम एम का डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम है एंड रियर में एक सौ तीस एम एम का ड्रम ब्रेकिंग सिस्टम है। base model में ही आपको डिस्क मिल जाएगा, ऐसा नहीं है फ्रंट में ड्रम हो। रिस्पॉन्स अच्छा है एंड क्लच लीवर काफ़ी ज़्यादा लाइट है, गियर काफ़ी अच्छी तरीके से एंड काफ़ी स्मूथ शिफ्ट हो रही हैं। गजब। सिटिंग की अगर बात की जाए तो राइडर के लिए काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है। इसमें टोटल दो वेरिएंट लॉन्च किए गए हैं, ये ब्लूटूथ मॉडल और नॉन ब्लूटूथ मॉडल। कीमत की अगर बात की जाए तो इसकी प्राइस रखी है कंपनी ने चौरानवे हज़ार रुपये सात सौ सात रुपये base model में, और टॉप एंड मॉडल में अट्ठानवे हज़ार सात सौ सात रुपये। नाइन पॉइंट फाइव लीटर की फ्यूल टैंक कैपेसिटी है एंड इसी के साथ साथ ये बाइक जो है साठ के आसपास का भी माइलेज निकाल कर दे देती है, ऐसा कंपनी क्लेम कर रही है। आइए गाइस, अब मैं आपको अपने फाइनल वर्डिक्ट देता हूँ। तो भाई फाइनली मैंने इससे फर्स्ट राइड कर ली है एंड चलते चलते मैंने आपके साथ में इसके साथ में जो भी एक्सपीरियंस था वो भी शेयर किया है। आइए बात कर लेते हैं अब फाइनल वर्डिक्ट की। सबसे पहले बात करते हैं चलने में कैसी है। नो डाउट ये बाइक चलने में काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है, लाइट वेट होने की वजह से इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी है, एक्सेलरेशन इसका काफ़ी ज़बरदस्त है। सस्पेंशन की अगर बात की जाए, फ्रंट में टेलीस्कोपिक एंड रियर में कंपनी ने multi step adjustable monocross suspension दिया है एंड रियर में टॉप एंड मॉडल में एक सौ दस सेक्शन का ट्यूबलेस टायर भी दिया है, जिसकी वजह से चलाने में काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस हमको आया। ब्रेकिंग सिस्टम की अगर बात की जाए तो base model से ही अपन को डिस्क ब्रेकिंग सिस्टम मिल जाएगा एंड टॉप एंड मॉडल में अपन को ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी मिल जाएगी। मीटर की अगर बात की जाए तो डायरेक्ट सनलाइट पड़ रही थी जब मैं इसको राइड कर रहा था, तो काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी हमको इसमें मिल रही थी।
सिटिंग की अगर बात की जाए तो राइडर के लिए स्पेशली काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर अपन को स्पेस दिया गया है, काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट ये फील कराती है। हैंडलिंग इसकी काफ़ी अच्छी है and O R V M काफ़ी अच्छे दिए गए हैं, पीछे के भी काफ़ी अच्छी विजिबिलिटी हमको मिल जाती है। ये तो मैंने आपके साथ में फर्स्ट इंप्रेशन शेयर किए हैं। इसकी टॉप स्पीड चेक नहीं की है और माइलेज टेस्ट अभी नहीं किया है। बहुत ही जल्द मैं इसका प्रॉपर प्रॉपर माइलेज टेस्ट करने वाला हूं एंड uh, क्या माइलेज निकाल कर देने वाली है, टॉप स्पीड क्या है, गियर्स में अपन को कितनी स्पीड मिल जाती है, सब कुछ आपको पता लगने वाला है। तो वो वीडियो जल्दी आ जाएगी। एंड uh, मैंने इसके सभी वेरिएंट्स यानी कि दोनों वेरिएंट का डेडिकेटेड वॉकअराउंड किया है। यदि आप इसके सभी फीचर्स के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो वो वीडियो जरूर देख लीजिएगा। नॉन ब्लूटूथ वाला अभी अपने साथ में इसका base model है जिसकी कीमत है चौरानवे हज़ार सात सौ सात रुपये। एंड इस सेगमेंट में जितनी भी बाइक आती हैं उन सभी के साथ में मैसिव कंपैरिजन भी आने वाले हैं। आपको क्या करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन कॉल पर सेट कर लेना है। मेरे फाइनल वर्डिक्ट की अगर बात की जाए, ओवरऑल जो कंपनी पैकेज दे रही है उसके अकॉर्डिंग ये बाइक पे आपको हंड्रेड परसेंट रिकमेंड करता हूँ। तो दोस्तों बस फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मुझे उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई होगी। फटाफट से लाइक कर दो यार, मैक्सिमम से मैक्सिमम शेयर कर दो। अगर आपका कोई भी सवाल है, कोई भी सुझाव है, कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो भाई technical S S T YouTube channel को सब्सक्राइब कर लीजिए और technical S S T Instagram and F B पर फॉलो कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस और इंपॉर्टेंट वीडियोस, जी हाँ भाई इंपॉर्टेंट वीडियोस समय समय पर लाता रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।